सुक्खू का स्ट्रोक ऐसा कि जनता बोल रही है, यही है असली नेता। प्रदेश के कुल 574 सरकारी दफ्तर बंद होंगे। जयराम कैबिनेट ने वित्त विभाग के इनकार के बाद दे दी थी मंजूरी। आखिर हिमाचल की जनता उन्हें क्यों कह रही है असली नेता, बताते हैं आपको। मास्टर स्ट्रोक ऐसा कि प्रदेश में माहौल बदल गया। इलेक्ट्रिक गाड़ियां पिछले सरकार की छह माह की सभी घोषणाओं को पूरी तरह से रद्द करना, सेवा विस्तार जिन रिटायर्ड अफसरों का हुआ है उसको रद्द करना, जैसे कुछ ऐसे महत्वपूर्ण फैसले मुख्यमंत्री ठाकुर sukhvindersinghsukhu ने हिमाचल प्रदेश के लिए लिए हैं, जो कि आम आदमी के लिए एक तरीके से कहा जाए तो चर्चा का विषय इसलिए नहीं बने हैं कि उससे कोई आम आदमी को लाभ हो रहा है, बल्कि इसलिए बने हैं क्योंकि अब आम आदमी ये सोचने लगा है कि कहीं ना कहीं ठाकुर sukhvindersinghsukhu के रूप में एक ऐसा नेता हिमाचल प्रदेश को मिल गया है जो कि हिमाचल की जनता के हितों की रक्षा कर सकता है। और यही वजह है कि उन्होंने सबसे पहले आते ही जिन जिन अफसरों को सेवा विस्तार मिला था उस सेवा विस्तार को रद्द करने का फैसला लिया ताकि नए लोगों को रोजगार दिया जा सके। हालांकि ये सारी प्रक्रिया अगले एक साल तक ही संपन्न हो पाएगी, लेकिन तब भी एक रोड मैप जरूर ठाकुर sukhvindersinghsukhu ने प्रदेश की जनता के समक्ष रोजगार को लेकर रखा है। इसके बाद हाल ही में एक मुख्यमंत्री के कार्यालय में जब तीन फॉर्च्यूनर गाड़ियां जो कि हाल ही में ऑक्शन हुई थी, उन गाड़ियों की एवज में तीन नई फॉर्च्यूनर गाड़ियां खरीदने की जब कोटेशन कार्यालय में पहुंचती है तो उस कोटेशन को ये कहकर खारिज कर दिया जाता है कि अब हिमाचल प्रदेश में सिर्फ इलेक्ट्रिक गाड़ी आएगी और ये जो तीन फॉर्च्यूनर गाड़ियों की बात कही जा रही है इसकी जगह आप इलेक्ट्रिक गाड़ियों की कोटेशन मंगवाएं। मतलब उन्होंने जो इलेक्ट्रिक वाहन सरकारी दफ्तरों में लाने की बात कही थी उस मसले को भी एक तरह से उन्होंने अपने कार्यालय के माध्यम से ही सबसे पहले अमली जामा पहनाने के बाद स्पष्ट कर दी। और उसके बाद हिमाचल प्रदेश में पूर्व भाजपा सरकार के समय अंतिम छह माह में इतनी घोषणाएं हुई जो साढ़े चार साल में सरकार नहीं कर पाई और इन घोषणाओं के पीछे चुनावी राजनीति के अलावा और कुछ नजर नहीं आ रहा था, क्योंकि कई घोषणाएं तो ऐसी थीं जो आम आदमी के गले तक नहीं उतर रही थी और जिनको लेकर आम आदमी चर्चा कर रहा था कि जैसे हिमाचल प्रदेश में 18 नए डिग्री कॉलेज खोलने की घोषणा पिछली सरकार ने की थी और ये भी उस समय नहीं सोचा गया कि इस कॉलेज को खोलकर हिमाचल प्रदेश को क्या लाभ मिलेगा। इतना ही नहीं, जहां-जहां काम शुरू हुए वहां नियमों को दरकिनार भी किया गया, कहीं-कहीं तो अपने चहेतों की नियुक्तियां कर दी गई। वही हालात ऐसे भी हुए जो क्लास वन अफसर अपने जिले में नौकरी नहीं कर सकते थे वो लोग अपने पंचायतों में लग गए और अधिकतर वो लोग ये थे जिनकी भाजपा में अच्छी सेटिंग भी थी। और इसी के साथ ठाकुर sukhvindersinghsukhu ने एक प्रावधान और कर दिया कि हिमाचल प्रदेश में ट्रांसफर्स को उन्होंने अभी तक प्रतिबंधित किया हुआ है, मतलब तबादले नहीं होंगे और ये जो भी लोग हैं अपने अपने जगहों से सीधे अब अपने जो हेडक्वार्टर हैं वहां पर ज्वाइनिंग देंगे।
और वो कहा जाएगा, ये अब तय सरकार करेगी। अब इन अफसरों की समस्या ये है कि जहां से ये आए हैं वहां पद खाली नहीं है। जो खाली हैं वो इन कर्मचारियों को मंजूर इसलिए नहीं होंगे क्योंकि घर से दूर हैं। मुख्यमंत्री के इस फैसले को अब हिमाचल प्रदेश की जनता मास्टरस्ट्रोक कहने लगी है और कहने लगी है तबादले भी नहीं हुए और खुद ही सारी स्थिति है आप सरकार के पक्ष में हो गई। अब हिमाचल प्रदेश में जल्द ही मंत्रिमंडल का गठन भी होने वाला है। माना जा रहा है कि 24 तारीख को अगला मंत्रिमंडल का विस्तार और कैबिनेट भी हिमाचल प्रदेश का हो जाएगा। लेकिन इन सबके बीच में निगाहें एक बार फिर प्रदेश की जनता की लगातार हिमाचल प्रदेश को आर्थिक रूप से कमजोर माने जाने वाली सरकार को ठाकुर sukhvindersinghsukhu संसाधनों का सदुपयोग कर मजबूती देने का प्रयास कर रहे हैं। इसी के ऊपर जनता की निगाहें टिकी हैं और कहीं ना कहीं जनता भी इस बात को मानने लगी है कि 125 यूनिट फ्री बिजली के हैं, उस यूनिट को सरकार उन्हें बाद में भी दे सकती है। उससे पहले बेहतर होगा कि ईमानदारी से हिमाचल की आर्थिक स्थिति जो कि पटरी से उतर चुकी है उसे वापस लेकर ठाकुर sukhvindersinghsukhu आए तो हिमाचल प्रदेश के लिए ज्यादा बेहतर होगा। और इसी के साथ युवाओं को भी अब एक बेहतर भविष्य की आस जो है मुख्यमंत्री के तौर पर उनसे दिखाई देने लगी है। और युवा कहने लगे हैं कि सेवा विस्तार जो कांग्रेस और भाजपा की सरकारें करती थी उसे पूरी तरह से रोक देना युवाओं के हित में एक बड़ा फैसला है।